नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं दीपांशु रंजन और आप देख रहे हैं ग्रामोफोन का यूट्यूब चैनल। आज हम आए हैं ग्राम साली में, जहां हम मिलने वाले हैं किसान भाई मोहन बर्फा जी से, जिन्होंने कपास की खेती की है और ग्रामोफोन के कपास समृद्धि किट का उसमें इस्तेमाल किया है। तो आइए जानते हैं उन्हीं की जुबानी उनके खेती के अनुभव को। नमस्कार मोहन जी, आप अपना परिचय हमारे किसान भाइयों को दें।
नमस्कार, मैं मोहन बर्फा, ग्राम शाली, तहसील राजपुर, जिला बड़वानी।
जैसा कि हम देख पा रहे हैं हमारे चारों तरफ कपास भरे पड़े हैं, तो इतना अच्छा उत्पादन आपने कैसे प्राप्त किया? आपकी कपास की खेती का अनुभव कैसा रहा, हमारे किसान भाइयों के साथ साझा करें।
सर बढ़िया रहा। इस इस बार मैंने फसल समृद्धि किट उसका उपयोग किया था सर।
यस जी जी जी
उससे जड़ का फुटाव अच्छा हुआ और हरापन भी अच्छा रहा, जिससे उसके बॉल अच्छे बने।
जी अच्छा जी जी जी। तो आपने कपास समृद्धि किट का इस्तेमाल किया था, तो इससे और किस तरह के फायदे हुए?
जी हाँ
जैसा कि हम लोगों ने सुना है कि पिछले वर्ष बारिश की भी बहुत परेशानी आई थी कपास की फसल को खासकर, तो आपकी फसल को भी वैसी परेशानियां कुछ देखने को मिली थी?
सर, इसमें हरापन बहुत अच्छा रहता है इस समृद्धि किसान समृद्धि किट से।
ओके, तो कपास समृद्धि किट का प्रयोग करने से आपकी फसल हरी रही और बरसात का प्रभाव ज़्यादा नहीं हुआ।
फसल समृद्धि हरी रही, ज़्यादा नहीं हुआ, कीटों का प्रभाव भी ज़्यादा नहीं रहा,
ओके, अच्छा, बरसात के कारण ही कीट कीटों का प्रभाव होता है, जो वो प्रभाव भी कम रहा, तो इस कारण ये उत्पादन इतना अच्छा देखने को मिल रहा है।
कम कम रहा। जी हाँ
आ, हमारे किसान भाई जानना चाहेंगे कि आप कितने एरिया में कपास की खेती करते हैं और संख्याओं के अनुसार कितना उत्पादन हुआ?
सर, मैं सत्रह एकड़ में इस बार कपास की खेती करा, मेरे को एक सौ सत्तर क्विंटल कपास हुआ सर।
जी जी। तो आ, ये अगर पिछले वर्ष की तुलना में देखी देखा जाए तो आंकड़ा कैसा रहा?
सर इस बार पानी अगर गिर, ये पानी एक सप्ताह पानी गिरा सर, अगर ये अगर नहीं गिरता तो सर और ज़्यादा उत्पादन होता मेरा।
ओके ओके, बारिश अगर नहीं होती तो उत्पादन और ज़्यादा होता।
जी जी हाँ
तो संभावित उत्पादन अगर पूछा जाए तो कितना आप, आपकी संभावना थी कि अगर बारिश नहीं होती तो उत्पादन होता?
सर, ये पंद्रह का एवरेज मेरे को मिल जाता सर एकड़ के।
पंद्रह का एक एवरेज मिल जाता। बारिश के कारण थोड़ी सी उत्पादन में कमी आई, पर फिर भी पिछले वर्ष की तुलना में बेहतर है।
थोड़ी गड़बड़ी हुई सर, एक बेहतर है सर।
जी। आ, हमारे किसान भाई आपसे आ, आपके अनुभव जरूर पूछना चाहेंगे, तो आप अपना फ़ोन नंबर आ, हमारे किसान भाइयों के साथ जरूर साझा करें।
जी हाँ, सात हजार सात सौ छियासठ तीन सौ चौवन मेरा नंबर है
तो आखिर में आप किसान भाइयों को जो आपको देख रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर। मैं ये यही बोलूँगा सर कि ग्रामोफोन से जुड़ में जुड़ा सर और कपास समृद्धि किट को मैंने उपयोग किया, उनसे बुलवाया और उसका उपयोग किया सर मैंने।
तो आप चाहेंगे कि बाकी किसान भाई भी जो कपास की खेती करते हैं उनका उपयोग करें।
बिल्कुल सर, उपयोग करना चाहिए सर, बिल्कुल करें।
बहुत बहुत अच्छा, बहुत धन्यवाद आपका। तो ये थी मोहन बर्फा जी की कहानी। आप भी अगर मोहन बर्फा जी की तरह समृद्ध किसान बनना चाहते हैं और बेहतर कृषि करना चाहते हैं तो ग्रामोफोन से ज़रूर जुड़ें। ग्रामोफोन से जुड़ने के लिए आप ग्रामोफोन कृषि मित्र ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हैं।